नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
भारत चीन के बीच बड़ी डील, तीन चरणों में पीछे हटेगी सेना। भारत और चीन के बीच लंबे समय से जारी गतिरोध के बीच एक बड़ी खबर आ रही है। बताया जा रहा है कि पैंगोंग झील पर जारी तनाव जल्द ही खत्म हो सकता है। दोनों ओर की सेना यथास्थिति बनाए रखने के लिए तीन चरणों में पीछे हटने की योजना पर सहमति दे दी है। बताया जा रहा है कि इसके बाद दोनों ओर की सेना पहले वाली स्थिति में वापस लौट जाएगी। गौरतलब है कि 6 नवंबर को दोनों देशों के बीच आठवीं बार कोर कमांडर स्तर की वार्ता हुई थी। इस बैठक में भारत ने चीन से पूर्व लद्दाख के गतिरोध वाली सभी स्थानों से जल सैनिक को पीछे हटाने पर जोर दिया था। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार अगले दो दिनों तक रांची समेत आसपास के इलाकों में आंशिक रूप से बादल छाए रहेंगे, मगर बारिश की संभावना न के बराबर है। दीपावली के दिन मौसम पूर्ण रूप से साफ रहने की उम्मीद है। बुधवार को राज्य में पुरवैया हवा चल रही है। बता दें हवा की रफ्तार सम है। आने वाले तीन से चार दिनों में लगातार दो से तीन डिग्री न्यूनतम तापमान में इजाफा होगा। बता दें पिछले 24 घंटा के दौरान राज्य में सबसे ज़्यादा अधिकतम तापमान चाईबासा इकतीस दशमलव आठ, जबकि न्यूनतम तापमान रांची का बारह दशमलव छः डिग्री रिकॉर्ड किया गया। झारखंड में बदलेगा उच्च शिक्षा का स्वरूप, पूरी तरह डिजिटल होगी प्रणाली। झारखंड में उच्च शिक्षा का स्वरूप पूरी तरह से बदलने वाला है। भविष्य की जरूरतों को ध्यान में रखकर स्थापित किए जा रहे झारखंड एजुकेशनल ग्रिड के तहत राज्य की उच्च शिक्षा को पूरी तरह से डिजिटल बनाया जाएगा। इस कार्य में प्रदेश के चार प्रमुख शिक्षण संस्थानों के विशेषज्ञों की मदद ली जा रही है। इसमें बीआईटी सिंदरी, बीआईटी मेसरा, रांची विश्वविद्यालय तथा झारखंड तकनीकी विश्वविद्यालय के एक्सपर्ट सम्मिलित होंगे। हेमंत सरकार के कार्यकाल में नक्सलियों ने दिया 105 वारदात को अंजाम। बिहार से अलग होकर झारखंड राज्य बने 20 वर्ष गुजर गए हैं। इस दौरान कई सरकारें आई और कई गई, लेकिन नक्सलवाद की समस्या तब भी थी और आज भी है। पुलिस मुख्यालय के आंकड़ों के अनुसार पिछले वर्ष यानी 2019 में नक्सली संगठनों ने झारखंड के 24 जिलों में अक्टूबर तक निन्यानवे नक्सली वारदातों को अंजाम दिया था। वहीं वर्ष 2020 में अक्टूबर तक 105 वारदात को अंजाम दिया है, जबकि छह जिले ऐसे भी हैं जहां नक्सली वारदातों की पुष्टि नहीं हुई है। अब तक के आंकड़ों पर गौर करें तो हेमंत सरकार के कार्यकाल में नक्सलियों ने पिछले वर्ष की तुलना में ज्यादा घटनाओं को अंजाम दिया है। साहेबगंज जिले के 5000 किसानों को मिलेगा निःशुल्क बिजली कनेक्शन। साहेबगंज जिले के 5000 किसानों को कृषि कार्य के लिए निःशुल्क बिजली कनेक्शन दिया जाएगा। इसके लिए विभाग तैयारी में जुट गया है। बता दें अटल तिलका कृषि पंप योजना के तहत पाँच किलोवाट तक का कनेक्शन दिया जाएगा। किसान चाहे तो सिंगल फेज या थ्री फेज कनेक्शन ले सकते हैं। इस योजना में साल में छह माह की मीटर चार्ज का भुगतान करना होगा।
धनतेरस के लिए 13 नवंबर को शुभ मुहूर्त। इस बार दीपावली बहुत खास है क्योंकि इस साल दो दिनों तक धनतेरस मनाने का अवसर मिल रहा है। बता दें कि तेरस का शुभ मुहूर्त 12 और 13 नवंबर दोनों दिन तक है, इसलिए दोनों दिनों तक खरीदारी कर सकते हैं। इस बार कार्तिक कृष्ण त्रयोदशी तिथि 12 नवंबर की शाम छः बजकर इकतीस मिनट से, जो कि 13 नवंबर को शाम चार बजकर ग्यारह मिनट तक रहेगी। सरना धर्म कोड का प्रस्ताव पारित होने पर आदिवासी समाज ने निकाला विशाल विजय जुलूस। सरना कोड का प्रस्ताव झारखंड विधानसभा में पारित होने से आदिवासी समाज गदगद है। आदिवासी समाज के लोग सड़कों पर उतरे और पारंपरिक वेशभूषा में नृत्य करते हुए अपनी खुशी का इजहार किया। सबसे पहले केंद्रीय सरना स्थल में पारंपरिक आदिवासी पूजा की गई। इसके बाद पारंपरिक वेशभूषा और पारंपरिक गाजा बाजा के अलावा सरना झंडा के साथ लोग विजय जुलूस में सम्मिलित हुए। जेपीएससी की मुख्य परीक्षा की सभी कॉपियां सुरक्षित रखने का आदेश हाईकोर्ट। झारखंड हाईकोर्ट ने छठी झारखंड पब्लिक सर्विस कमीशन मुख्य परीक्षा की सभी उत्तर पुस्तिकाएँ सुरक्षित रखने का निर्देश दिया है। याचिकाएँ तब तक सुरक्षित रखनी होगी जब तक कि इस मामले की सुनवाई पूरी नहीं हो जाए। बुधवार को छठी जेपीएससी की मुख्य परीक्षा के अंतिम परिणाम को चुनौती देने वाली याचिका पर सुनवाई करते हुए जस्टिस एस के द्विवेदी की अदालत ने यह निर्देश दिया है। रांची से पटना के लिए ट्रेन का परिचालन शुरू। छठ और दीपावली पर्व के मद्देनजर राज्य सरकार के परिवहन विभाग ने ट्रेनों के परिचालन और स्टॉपेज की अनुमति दे दी है। मंगलवार को राज्य के परिवहन सचिव के रवि कुमार ने इस संबंध में रांची डिविजनल रेल मैनेजर से पत्राचार किया। बता दें, पटना रांची व टाटा दानापुर अप व डाउन ट्रेन का परिचालन शुरू किया गया है। पटना रांची अप व डाउन ट्रेन का stoppage Koderma, Hazaribagh, Parasnath, Gomo, Chandrapura, Bokaro steel city और मुरी में होगा। वहीं टाटा दानापुर अप व डाउन ट्रेन का स्टॉपेज टाटा, गम्हरिया, चांडिला, जामताड़ा, विद्यासागर, मधुपुर और जसीडीह में होगा। आरक्षी बहाली 2015 के रिक्त 2480 पदों को शीघ्र भरने की मांग। आरक्षी बहाली 2015 के रिक्त 2480 पदों को शीघ्र भरने की मांग की गई है। बता दें, अभ्यर्थियों के अनुसार जेएसएससी द्वारा विज्ञापन वर्ष 2015 में बहत्तर सौ बहत्तर पदों की प्रकाशित की गई थी, जिसमें सभी प्रक्रिया पूरी करने के बाद सैंतालीस सौ बानवे को नियुक्ति कराई गई, जबकि शेष 2480 पद अभी भी रिक्त हैं। अभ्यर्थियों ने 9 जनवरी 2020 को मुख्यमंत्री Hemant soren से मिले तो उस समय बोला गया कि पाँच दिन में अच्छा न्यूज़ दूँगा, जबकि आज तक इस भर्ती प्रक्रिया पर सरकार का कोई ध्यान नहीं है। अभ्यर्थियों ने सरकार से जेएसएससी को आदेश देकर जल्द से जल्द सेकेंड लिस्ट जारी करने की मांग की है। झारखंड में दो सौ चौरासी नए संक्रमितों की पुष्टि हुई है, जो बोकारो से 40, चतरा एक, देवघर ग्यारह, धनबाद सैंतीस, दुमका तीन, पूर्वी सिंहभूम उनतीस, गढ़वा दो, गिरिडीह नौ, गोड्डा पाँच, गुमला सोलह, हजारीबाग छः, खूंटी एक, लातेहार एक, लोहरदगा चार, पलामू चार, रामगढ़ तेरह, रांची अठहत्तर, साहिबगंज एक, सरायकेला ग्यारह, सिमडेगा आठ और पश्चिमी सिंहभूम से चार मिले हैं।
झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख पाँच हज़ार दो सौ चौबीस है, जबकि एक लाख तीन सौ दो लोग स्वस्थ हुए और नौ सौ तेरह की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या छियासी लाख चौरासी हज़ार उनचालीस है, जबकि अस्सी लाख चौंसठ हज़ार पाँच सौ अड़तालीस लोग स्वस्थ हुए और एक लाख अट्ठाईस हज़ार एक सौ पैंसठ की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस अड़तालीस हज़ार दो सौ पचासी मिले हैं, जबकि बावन हज़ार सात सौ चार लोग स्वस्थ हुए हैं। भारत में एक्टिव केस चार लाख नवासी हज़ार चार सौ सत्ताईस है, वहीं झारखंड में एक्टिव केस चार हज़ार नौ है। झारखंड में बुधवार को तीन की मौत हुई है, जो पूर्वी सिंहभूम से एक, रांची से एक और बोकारो से एक की मौत हुई है। राज्य में कुल एक्टिव केस चार हज़ार नौ है, जो इस प्रकार हैं। बोकारो सैंतालीस, चतरा पचपन, देवघर नब्बे, धनबाद दो सौ सतासी, दुमका उनचालीस, पूर्वी सिंहभूम बारह सौ अठारह, गढ़वा संतावन, गिरिडीह उन्नीस, गोड्डा उनचास, गुमला सौ, हजारीबाग बावन, जामताड़ा उनहत्तर, खूंटी छिहत्तर, कोडरमा अड़तालीस, लातेहार सत्रह, लोहरदगा उनहत्तर, पाकुड़ पैंतालीस, पलामू बावन, रामगढ़ चौंसठ, रांची ग्यारह सौ साठ, साहेबगंज अड़तालीस, सरायकेला एक सौ छियालीस, सिमडेगा बयालीस और पश्चिमी सिंहभूम से सतहत्तर एक्टिव केस हैं। झारखंड में पिछले तीन माह में बैंकों का प्रदर्शन कई मायनों में औसत से नीचे चला गया है। इस अवधि में ही बैंकों का सीडी रेशियो नकद जमा अनुपात में भारी गिरावट हुई है। बता दें, एक साथ नए राज्य के रूप में अस्तित्व में आए छत्तीसगढ़ की तुलना में झारखंड का प्रदर्शन बेहतर खराब है। यही हाल रहा तो झारखंड में बैंक कर्ज देने की स्थिति में नहीं रह जाएगी। बता दें, बैंकों की जमा वृद्धि और ऋण वृद्धि एडवांस में एक ही झटके में करीब तीन हजार करोड़ रुपए की कमी आई है। विधायकों को आवंटित आवास का ब्यौरा नहीं देने पर हाईकोर्ट नाराज। झारखंड हाईकोर्ट ने सभी विधायकों को आवंटित आवास और आवास आवंटन करने का आधार की पूरी जानकारी नहीं दिए जाने पर नाराजगी जाहिर की है। बुधवार को विधायक नवीन जायसवाल की याचिका पर सुनवाई करते हुए chief justice doctor Ravi Ranjan और जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की अदालत ने सरकार को 25 नवंबर तक पूरा ब्यौरा देने का निर्देश दिया है। बता दें, इसी दिन विधायक नवीन जायसवाल को सरकार के शपथ पत्र का जवाब दाखिल करने का भी निर्देश दिया है। नवनिर्वाचित विधायकों ने 24 घंटे के अंदर ली शपथ। झारखंड में दो सीटों के लिए हुए उपचुनाव में सत्ताधारी गठबंधन ने बेरमो और दुमका दोनों ही सीटें मंगलवार को जीत ली। बता दें, जीत मिलने के 24 घंटे के अंदर दोनों नवनिर्वाचित विधायकों ने विधानसभा पहुंचकर शपथ भी ले ली। बुधवार को आयोजित विधानसभा के विशेष सत्र में दोनों विधायकों को शपथ दिलाई गई। इस दौरान सदन में पहुँचे दोनों विधायकों ने मुख्यमंत्री Hemant soren का पैर छूकर आशीर्वाद भी लिया। राज्यपाल से मिले नगर निकायों के प्रतिनिधि। रांची नगर निगम की मेयर आशा लकड़ा के नेतृत्व में प्रदेश के हजारीबाग नगर निगम समेत अन्य नगर निकायों के मेयर, डिप्टी मेयर और अन्य जनप्रतिनिधि ने राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू से मुलाकात की। मुलाकात के बाद पत्रकारों से बात करते हुए मेयर आशा लकड़ा ने कहा कि इन दिनों नगर निगम और नगर निकायों में सरकार का हस्तक्षेप बढ़ गया है। जन्म प्रमाण पत्र के जारी करने में भी सरकार हस्तक्षेप कर रही है।
होल्डिंग टैक्स वसूली से लेकर हर छोटे बड़े कामों में सरकार की दखल अंदाजी है, जबकि सरकार को ऐसा नहीं करना चाहिए। नगर निगम में चुने हुए प्रतिनिधि हैं, अगर सरकार को ही नगर निगम चलाना है तो फिर चुनाव क्यों किए जाते हैं। सरना धर्म कोड का प्रस्ताव रद्द करने की मांग। मदरा मुंडा सेवा संस्थान। महाराज मदरा मुंडा सेवा संस्थान न्यास ट्रस्ट ने राज्यपाल को ज्ञापन सौंपकर झारखंड सरकार द्वारा सरना धर्म कोड का प्रस्ताव पारित करने के निर्णय को रद्द करने की मांग की है। ट्रस्ट के अध्यक्ष वीना मुंडा ने कहा कि राज्य सरकार का प्रस्ताव राज्यपाल के माध्यम से राष्ट्रपति के पास भेजा जाना है। अलग धर्म का निर्णय आदिवासियों की आस्था के विरुद्ध लिया है। उन्होंने राज्यपाल से आग्रह किया है कि वे इस जन विरोधी प्रस्ताव को राष्ट्रपति के पास न भेजे। नेतरहाट आवासीय विद्यालय की प्रवेश परीक्षा 5 दिसंबर को। नेतरहाट आवासीय विद्यालय सत्र 2020-21 के लिए प्रवेश परीक्षा 5 दिसंबर को होगी। कोविड नाइन्टीन एवं अन्य प्रशासनिक कारणों से नेतरहाट आवासीय विद्यालय प्रवेश परीक्षा के लिए प्रवेश पत्र की उपलब्धता एवं परीक्षा तिथियों में सुधार किया गया है। प्रवेश पत्र डाउनलोड करने के लिए विद्यालय के portal W W W Netarhat Vidyalaya dot com पर प्रवेश पत्र प्राप्त कर सकते हैं। 15 नवंबर से छात्र इसकी सेवा ले सकते हैं। दुर्गा पूजा के गाइडलाइन पर मनेगी काली पूजा। रांची महानगर काली पूजा समिति के एक प्रतिनिधिमंडल ने उपायुक्त छवि रंजन एवं एसएसपी सुरेंद्र झा से मिला, उन्हें एक ज्ञापन सौंपा। इस दौरान उपायुक्त छवि रंजन ने कहा कि दुर्गा पूजा के दौरान जो सरकार का निर्देश था उसी दिशा निर्देश के मापदंडों का पालन करते हुए काली पूजा उत्सव मनाना है। उपायुक्त ने प्रतिनिधिमंडल को यह भी कहा कि पूजा उत्सव में दो गज की दूरी का पालन करना है, मास्क लगाना है, सैनिटाइज करना है, चार फीट का मूर्ति रखना है, गाना नहीं बजाना है। सरकारी घोषणा के अनुरूप सफाई कर्मी को दस हजार नहीं मिला तो होगा तालाबंदी। शहरी क्षेत्र में काम करने वाले सफाई कर्मियों को कोरोना वायरस के तौर पर केंद्र सरकार की ओर से घोषित पर्व त्योहार के पूर्व दस हजार रुपये का एडवांस अगर नहीं दिया गया तो सफाई कर्मियों की ओर से नगर परिषद की तालाबंदी की जाएगी। गोड्डा जिला मुख्यालय के अशोक स्तंभ परिसर में बुधवार को भाकपा माले लोकल बॉडीज फेडरेशन और किसान संघ की ओर से संयुक्त धरना दिया गया। झारखंड में लाइब्रेरियन की बहाली की मांग। झारखंड राज्य के पुस्तकालयों में पुस्तकालय अध्यक्ष की नियुक्ति को लेकर लाइब्रेरी साइंस प्रशिक्षित छात्र छात्राओं का प्रतिनिधिमंडल बुधवार को देवघर उपायुक्त कमलेश्वर प्रसाद सिंह से मिला तथा राज्यपाल को संबोधित मांग पत्र उन्हें सौंपा। छात्रों ने कहा कि झारखंड गठन के बाद से आज तक न तो कोई लाइब्रेरियन की बहाली हुई और न ही लाइब्रेरी एक्ट पारित किया गया, जिसके कारण विद्यालय, महाविद्यालय व विश्वविद्यालय के अलावा अन्य पुस्तकालयों में लाइब्रेरियन के पद रिक्त पड़े हुए हैं।
खूंटी जिला के ग्रामीणों से ठगने वाले चार ढोंगी साधु गिरफ्तार। खूंटी जिला के मारंगहादा थाना अंतर्गत आदिवासी बहुल तिलमा गांव के पुरनाडीह टोला में साधु के भेष में आकर ताबीज बेचने और ग्रामीणों को भ्रमित कर उनसे पैसा ऐंठने के आरोप में मारंगहादा थाना की पुलिस ने चार आरोपियों को गिरफ्तार किया है। बता दें, मौके पर पुलिस ने उनके पास से ग्रामीणों से ठगे गए बाईस हजार नगद रुपए भी बरामद किए हैं। लोहरदगा उपायुक्त ने एक सौ इक्यावन महिला समूह को सात दशमलव पाँच पाँच करोड़ रुपए का ऋण वितरित किया। लोहरदगा उपायुक्त दिलीप कुमार टोप्पो ने बुधवार को कुल एक सौ इक्यावन महिला स्वयं सहायता समूहों के बीच कुडू प्रखंड कार्यालय में सात दशमलव पाँच पाँच करोड़ रुपए का ऋण वितरित किया। यह कार्यक्रम यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की एक सौ दोवें स्थापना दिवस पर आयोजित सखी मंडलों में ऋण वितरण व जागरूकता शिविर समारोह में किया गया। श्री राम मंदिर निर्माण हेतु धन संग्रह के लिए झारखंड के बत्तीस हजार गांवों तक पहुंचेंगे संघ के स्वयंसेवक। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आरएसएस के उत्तर पूर्व क्षेत्र प्रचारक रामदत्त चक्रधर ने कहा है कि अयोध्या में श्री राम मंदिर निर्माण में समस्त हिंदू समाज की सहभागिता हो, इसकी योजना बनाई गई है। इस निमित्त 15 जनवरी से लेकर 27 फरवरी तक व्यापक जनसंपर्क अभियान चलाया जाएगा। झारखंड के बत्तीस हजार गांवों तक पहुंचने का लक्ष्य तय किया गया है। धनबाद में छात्रवृत्ति घोटाले में छियानवे स्कूल संचालकों व नौ लोगों पर नामजद प्राथमिकी दर्ज। धनबाद उपायुक्त उमाशंकर सिंह के निर्देश पर नौ करोड़ निन्यानवे लाख रुपए के छात्रवृत्ति घोटाले की जांच करने के लिए गठित चार सदस्यीय टीम ने एक सप्ताह में जांच कर इस मामले में छियानवे स्कूल संचालकों के साथ नौ लोगों के खिलाफ नामजद प्राथमिकी दर्ज कराई है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक अवश्य करें। आपसे रिक्वेस्ट रहेगा आप एक लाइक अवश्य करें। आप बहुत सारे व्यूअर्स में से लाइक नहीं करते हैं तो वीडियो को लाइक अवश्य करें। यदि वीडियो पसंद नहीं आए तो आप डिसलाइक भी करें, पर अवश्य ही लाइक या डिसलाइक करें। साथ साथ कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव अवश्य दें। Thank you.